नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास प्रोग्राम में। प्रोग्राम की शुरुआत हम करेंगे आजमगढ़ सीट को लेकर। जी हां, आजमगढ़ सीट पर उपचुनाव होने वाले हैं। akhileshyadav के इस सीट को खाली करने के बाद यहां पर उपचुनाव होना है और akhileshyadav ने बहुत सोच समझकर dimple yadav को उतार दिया था, लेकिन अचानक उनका नाम वापस ले लिया। हालांकि बीजेपी ने अपनी पहली और आखिरी मोहर दिनेश लाल निरहुआ पर लगाई। जी हां, दिनेश लाल निरहुआ, जिन्हें आज पहचान की जरूरत नहीं है। भोजपुरी फिल्मों के वो सुपरस्टार जिनकी फिल्मों को देखने के लिए सिनेमाघरों में बहुत बड़ी तादाद लोगों की लग जाती है, बहुत बड़ी भीड़ लग जाती है। जी हाँ, दिनेश लाल निरहुआ, जिनकी फिल्म है निरहुआ रिक्शेवाला, निरहुआ चले ससुराल और तमाम ऐसी फिल्में उन्होंने की हैं जिन फिल्मों से उन्होंने अपनी नई पहचान बनाई। तो देखा जा रहा है कि उनके बहुत सारे दर्शक, उनके बहुत सारे फैंस उत्तर प्रदेश में, खासतौर पर यादवों के बीच उनकी बहुत बड़ी पकड़ है। लेकिन यह कहा जा रहा है कि यादवों का एक भी वोट दिनेश लाल निरहुआ को नहीं मिलेगा, यादवों का एक भी वोट निरहुआ को नहीं उनके खाते में आएगा। ऐसा क्यों कहा जा रहा है? क्या सच्चाई है इन बातों में? और सबसे बड़ी बात यह है कि क्या वाकई दिनेश लाल निरहुआ को आजमगढ़ सीट से बड़ा झटका लगेगा? क्या बड़ा झटका लगने की उम्मीद है? तो देखिए, सीधे-सीधे तौर पर यह देखा जा रहा है, सीधे-सीधे तौर पर यह माना जा रहा है कि दिनेश लाल निरहुआ को चुनौती दी जा रही है। जी हाँ, दिनेश लाल निरहुआ को चुनौती तो दी जा रही है, लेकिन क्या इस चुनौती को देना समाजवादी पार्टी के लिए फायदेमंद रहेगा? समाजवादी पार्टी जो ये दावा कर रही है कि इस सीट से उनके प्रत्याशी का जीतना तय है, ये वही समाजवादी पार्टी है जो एक समय में ये कह रही थी कि यूपी विधानसभा चुनाव के समय वो लोग बहुमत से आएंगे। तमाम विपक्षी पार्टियों को akhileshyadav ने एकजुट कर लिया, जिनमें ओम प्रकाश राजभर भी थे, शिवपाल यादव भी थे, जयंत चौधरी भी थे। तमाम ऐसे नेताओं को उन्होंने अपने साथ मिला लिया और विपक्ष को मजबूत करके उन्होंने फैसला कर लिया कि यूपी विधानसभा चुनाव हम जीतेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। समाजवादी पार्टी हमेशा अपनी जीत का दावा करती रही है। समाजवादी पार्टी ने हमेशा अपनी जीत के दावे किए हैं, लेकिन हमेशा मुंह की खानी पड़ी है akhileshyadav को। इस बार भी akhileshyadav जो हैं, समाजवादी पार्टी जो है वो आजमगढ़ सीट को लेकर तमाम तरह की बातें कर रही है। उनका मानना है कि इस उपचुनाव में उनकी बड़ी जीत तय है। उनका ये कहना है कि इस उपचुनाव में उनको जीतना लगभग फिक्स होता नजर आ रहा है। लेकिन दिनेश लाल निरहुआ ने कहा है कि उन्हें अपनी जनता पर भरोसा है, उन्हें आजमगढ़ की जनता पर भरोसा है और आजमगढ़ की जनता पर जितना विश्वास दिनेश लाल निरहुआ जता रहे हैं, क्या वाकई वो विश्वास कामयाब हो पाएगा? क्या वाकई वो विश्वास जो है वो बहुत बड़े हद तक बन पाएगा? क्योंकि जनता पर भरोसा जताने वाले दिनेश लाल निरहुआ तमाम तरह की बातें कर रहे हैं।
तमाम तरह से वो दावे कर रहे हैं और सीधे सीधे तौर पर यह देखा भी जा रहा है कि दिनेश लाल निरहुआ ने कहीं ना कहीं ये बोलकर, ये कहकर कि जनता पर विश्वास है और यादवों का वोट उन्हें मिलेगा, सीधे तौर पर उन्होंने चुनौती दे दी है। जी हाँ, किसको? akhileshyadav को। दरअसल समाजवादी पार्टी को खुले तौर पर चुनौती देने वाले दिनेश लाल निरहुआ ने कहा कि यहाँ योगी की सरकार है, उत्तर प्रदेश में वो सरकार है जो आज सरकार काम कर रही है, सबका काम सबका साथ सबका विकास की बात कर रही है। उत्तर प्रदेश में बाबा का बुलडोजर तो चल ही रहा है, गुंडे माफियाओं की नींद उड़ी हुई है, गुंडे माफियाओं के चेहरे पर शिकन है, क्योंकि बाबा का काम ही कुछ इस तरह से हो रहा है कि अच्छे अच्छे विपक्षी पार्टी के नेताओं के माथे से पसीना टप टप चू रहा है। तो फिलहाल दिनेश लाल निरहुआ को योगी सरकार पर भरोसा है, आजमगढ़ की जनता पर भरोसा है। लेकिन हम अपने दर्शकों को बता दें कि आजमगढ़ में एक समय के अंदर, जी हाँ, यादवों का बहुत बड़ा बोलबाला देखा जाता रहा है, बहुत बड़ी पहचान उनकी देखी जाती रही है। लेकिन अगर वहां पर दबदबा है यादवों का या फिर उनकी पकड़ है वहां पर, तो आखिरकार क्या वजह है कि सीधे सीधे तौर पर नाम वापस लेना पड़ गया dimple yadav का। जी हां, akhileshyadav हैरान परेशान हैं और फिलहाल समाजवादी पार्टी के लिए मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही है। इस बीच ये भी देखा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश के चुनावी नतीजे आए काफ़ी वक्त हो चुके हैं, चुनावी नतीजों को आए काफ़ी वक्त तो हुआ है, लेकिन अभी भी चर्चाएं कई नामों को लेकर हो रही हैं। एक नाम अब dimple yadav का भी जुड़ गया। हालांकि देखा जा रहा है कि आजमगढ़ के अलावा अगर हम बात करें तो सीधे तौर पर कई और ऐसे जिले हैं जिनको लेकर चर्चाएं हो रही थी। देखिए, रामपुर को लेकर चर्चाएं हो रही थी, नामों की अगर हम बात कर लें, azam khan को लेकर जिक्र हो रहा था, शिवपाल को लेकर जिक्र हो रहा था। उत्तर प्रदेश में चुनावी नतीजे आए काफ़ी वक्त हो चुका है, लेकिन चुनावी नतीजे आने के बाद भी उत्तर प्रदेश का राजनीतिक माहौल काफ़ी गरमाया हुआ है। उत्तर प्रदेश के राजनीतिक माहौल का गरमाना सीधे तौर पर बता रहा है कि फिलहाल स्थिति ठीक नहीं है। हालांकि साल 2024 जो कि लोकसभा चुनाव होने वाले हैं, इस लोकसभा चुनाव से पहले उत्तर प्रदेश में बीजेपी अपनी कमर कस के तैयारी कर रही है। बीजेपी ये पूरी कोशिश कर रही है कि किसी भी तरह से यहाँ पर 80 सीटों को निकाल लिया जाए। समाजवादी पार्टी ने भी अपनी रणनीति बहुत बेहतर तरीके से बनाई है। समाजवादी पार्टी ने बहुत सोच समझकर अपने कैंडिडेट को राज्यसभा भेजा, जिनमें कपिल सिब्बल का जिक्र कर लेते हैं, जयंत चौधरी का जिक्र कर लेते हैं। हालांकि नाम तो ये भी सामने आया था कि शायद dimple yadav को भी राज्यसभा भेजा जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। लेकिन ये बात निकलकर सामने आ रही है कि डिंपल को आखिरकार क्यों उलझा कर रखा जा रहा है और आखिरकार क्या वजह है कि dimple yadav को उतारने की जो तैयारी है वो नहीं की जा रही है। तो यहाँ पर dimple yadav को लेकर सस्पेंस बना हुआ है। dimple yadav को लेकर तमाम तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं। उनके जो करीबी समर्थक हैं, पार्टी के नेता हैं, वो सवाल पूछते नजर आ रहे हैं कि डिंपल को क्यों नहीं पार्टी के मीटिंग्स में बुलाया जाता है, क्यों नहीं उन्हें रैली में बुलाया जाता है, क्या वजह है कि dimple yadav को जो है akhileshyadav इतना पूछते नहीं है। ये भी माना जा रहा है कि जो अपर्णा यादव का हाल हुआ वही आज dimple yadav का होता नजर आ रहा। तो क्या वाकई अपर्णा की हालत जैसी हुई है समाजवादी पार्टी में वही डिम्पल के साथ होता नजर आ रहा है? और क्या ऐसे में डिम्पल भी अपर्णा की तरह समाजवादी पार्टी छोड़ सकती हैं? हालांकि इन सब के बीच मुलायम सिंह यादव, जी हाँ, समाजवादी पार्टी के प्रमुख, समाजवादी पार्टी के संस्थापक, जिन्होंने पार्टी को बनाया, पार्टी को आगे लेकर आए, वो अब परेशान दिखते नजर आ रहे। परेशान हो भी क्यों ना, क्योंकि जो समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश में एक अलग दबदबा रखती थी, जिस समाजवादी पार्टी का एक अलग रोल उत्तर प्रदेश में था, वो समाजवादी पार्टी आज टूट रही है। उस समाजवादी पार्टी की हालत आज खराब होती चली जा रही है, क्योंकि समाजवादी पार्टी को संभालना, समाजवादी पार्टी को लेकर आगे चलना, ये akhileshyadav के लिए इतना मुश्किल है कि शायद इन्हीं मुश्किलों का सामना उन्हें करना पड़ रहा है। मुलायम सिंह यादव इस बात से परेशान हैं कि पार्टी टूट रही है, परिवार टूट रहा है, ऐसे में कैसे संभाला जाए। तो फिलहाल देखा जा रहा है कि पार्टी को टूटने से बचने के लिए क्या कुछ करते नजर आएंगे akhileshyadav, क्या कुछ रणनीति रहेगी और क्या वाकई जो रणनीति अखिलेश बनाएंगे वो सही साबित होगी। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।